नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अनिल कुमार कार्की, हिंदी विभाग से, और आज मैं आपको जानकारी दूँगा लोकनाट्य पर। तो लोकनाट्य उत्तराखंड का साहित्य विषय के अंतर्गत हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है और लोकनाट्य के अंतर्गत जो आज का विषय है, उसका उद्देश्य है, वो ये है लोकनाट्य की जानकारी, उत्तराखंड के प्रमुख लोकनाट्यों की शैलियाँ और उनके व्यवहार। तो लोकनाट्य को लेकर के जो हिंदी के प्रमुख आलोचक रहे हैं नागेंद्र, उन्होंने कहा है कि किसी की सामूहिक आवश्यकताएँ एवं प्रेरणाओं के बीच उनका जन्म हुआ है। जीवन की सामूहिक आवश्यकताओं और प्रेरणाओं के बीच इसका जन्म हुआ है और संस्कृत में नाटकों के अनेक उपरूप जो है वो लोक से लिए गए हैं, जैसे डिम्ब, प्रसन्न, हल्ली रासक रासक, विधि इत्यादि। तो लोक लोकनाट्य में मूलतः दो प्रकार से नाटकों को बांटने का चलन रहा है। एक तो नृत्यपरक और नृत्यपरक नाट्य और प्रसन्नात्मक नाट्य। लेकिन क्योंकि हम कुमाऊं और गढ़वाल उत्तराखंड के संदर्भ में बात कर रहे हैं तो हम इसको एक अलग नज़रिए से देखते हैं। तो हमने इसको इस तरह से बांटा है। शिकार युद्ध और कृषि के संधिकाल के जो लोकनाट्य है, जिसमें मुखौटा उत्सव है, जागर छोटू के मध्य खेल है, नृत्य और युद्ध भंगिमाओं के खेल है और कृषि नाटक है, लोकनाट्य है। तो मुखौटा उत्सव के अंतर्गत हमारे वहाँ बहुत पुराने जो त्यौहार है, जो बहुत पुराने लोकनाट्य है, उनमें मुखौटों का प्रयोग किया जाता है, गढ़वाल में भी और कुमाऊं में भी। जागर छोटू के मध्य खेल जो है, वो जो हमारे वहाँ की लोक गाथाएँ हैं, कुमाऊं और गढ़वाल की, उत्तराखंड की, उनके बीच बीच में जो लोक देवता होते हैं, वो बकरी चराने के लिए या शिकार करने के लिए धनुष, तीर, बाण युद्ध के माध्यम से एक खेल खेलते हैं, जिसमें आम जो जागर देखने वाले होते हैं, श्रद्धालु होते हैं, उनको बकरा बनाया जाता है उनके ऊपर, या फिर अलग से किसी फल का बकरा बना करके उस पर शिकार खेलने का अभिनय किया जाता है। और तीसरा नृत्य और युद्ध भंगिमाओं का खेल है। तो नृत्य और युद्ध भंगिमाओं के खेल में हमारे पास छलिया, छपेली है और अलग अलग तरह के नृत्य भंगिमाओं के खेल भी देखने को मिलते हैं, खासकर तल्ला दानपुर, मल्ला दानपुर के इलाकों में। और कृषि में जो हुड़की बॉल है, हुड़की बॉल के बीच बीच में भी इस तरह के लोकनाट्य किए जा सक, किए जाते हैं या किए जाते रहे हैं, जो कि एक तरह से जो हुड़की बॉल या अन्य जो कृषि गीत है वो लगभग समाप्ति के कगार पर है।
और दूसरा जो हमने इसमें भाग किया है वो किया है त्यौहार और रास रंग। तो त्यौहार और रास रंग के अंतर्गत जो मेनतः हमारे वहाँ जो विवाह होते हैं, खासकर पुरुष विवाह में जो पुरुष दूल्हा पक्ष से होता है, विवाह जब बारात दूल्हे के घर से प्रस्थान कर की जाती है दुल्हन के घर, तो रतेली या रतेई नाम से एक विशेष किस्म का महिलाओं का स्वांग है या तो एक तरह का नाट्य है, जिसमें वह अपने गाँव के या किसी और पुरुष के अभिनय को करती हैं और इसमें पुरुषों की भागीदारी नहीं होती। और इसी तरह स्वांग स्वांग बेसिकली होलियों में किया जाता है और एक तरह से यह बहुत ही अलग लोक शैली है नाट्य की, जिसमें आप अपने समकालीन किसी भी राजनीतिक व्यक्ति के किसी भी तरह के या किसी भी ऐसे व्यक्ति का आप स्वांग रच सकते हैं जो आपके अगल बगल दिखता हो, उस समाज के बारे में आप इस स्वांग के माध्यम से अपनी बात व्यक्त कर सकते हैं। और जो तीसरा भाग हमने कथा लोकनाट्य में किया है वो किया है कथा गोई या किस्सा गोई की, जो अब एक बहुत ही पॉपुलर फॉर्म हो गई है पूरे दुनिया में, खासकर स्टोरी टेलिंग के संबंध में। तो कुमाऊं में फसक और फौस दो नाम से ये कथा गोई या किस्सा गोई के बाद पोष दिखते हैं। पहले फसक को हम इस तरह से देखते हैं कि फसक का मतलब है एक बात से दूसरी बात, दूसरी बात से तीसरी बात तक ले जाने का, और फौस की जो शैली है वो एक तरह से बड़ा चढ़ा करके कहने वाली शैली है। और अब आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं स्लाइड, वो है रम्माण। 2 अक्टूबर 2009 को रम्माण को विश्व धरोहर में संरक्षित किया गया है। रम्माण सलूंग डुंगरा चमोली में अप्रैल मास में मनाया जाता है। रम्माण को एक तरह से रम्माण जो लोकनाट्य है वह रामायण का लोकल संस्करण है। इसमें अट्ठारह मुखौटों, मुखौटे, अट्ठारह तालों, एक दर्जन ढोल दमाऊं के अलावा भी वाद्य यंत्रों से भावों की अभिव्यक्ति दी जाती है। दो रूप मुखौटे के होते हैं, जिसे पहले रूप को बोलते हैं देवपत्थर यानी देवताओं के मुखौटे। दूसरा होता है खरियाली पत्थर यानी मनोरंजन के मुखौटे। और चार नृत्य इसमें है। बण्या बण्याण जिसको तिब्बती व्यापारियों पर आधारित लूट खसोट पर दर्शाया जाता है। म्योर मुरैन पहाड़ी जीवन जानवरों द्वारा आक्रमण करने में और किस तरह से जंगलों में काम करते हुए पहाड़ी जीवन को जंगली जानवरों से संघर्ष करना पड़ता है, ये दिखाया जाता है। फिर तीसरा नृत्य होता है मालमल्ल, स्थानीय एवं गोरखाओं के युद्ध इसमें दिखाए जाते हैं। और चौथा होता है कुरुजोगी नृत्य, जो एक तरह से हंसने, हंसाने और मनोरंजन का नृत्य है। तो इस तरह से एक तरह से रम्माण जो है ये हमारे पूरे लोकनाट्य की विशद झांकी को प्रस्तुत करता है, क्योंकि इसमें मुखौटा भी है, नृत्य भी है और अलग अलग वाद्य यंत्रों का प्रयोग भी किया जाता है। तो बहुत बहुत शुक्रिया और हम इसे ऐसे ही किसी विषय के साथ फिर जल्द मिलेंगे। धन्यवाद।